नमस्कार। Adarsh Shikshan Sansthan Jodhpur की ऑनलाइन क्लास में सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आज हम कक्षा तृतीया विषय हिंदी रचना कालांश तैयलीसवा, जैसा कि हमने पिछले कालांशों के अंतर्गत संज्ञा व उनके भेदों की भेदों के बारे में जानकारी ली थी और आज हम अध्याय छह क्रिया। परिभाषा है, जिन शब्दों से किसी काम को करना या होना पाया जाता है उसे क्रिया कहते हैं। यानी कोई भी हम काम करते हैं तो वह स्वतः ही हो जाता है। यानी जैसे मान लो राम जाता है तो राम जाने के लिए मन के अंतर्गत सोची तो अपने आप रवाना हो जाते हैं। मोहन खेलता है, मोहन के अंतर्गत खेलने की भावना हुई तब वो खेलना शुरू हो जाता है। बालक दूध पीता है, यानी बालक दूध पीता है तो इसके अंतर्गत क्रिया पीना है। सीता नाचती है तो सीता के मन के अंतर्गत जिज्ञासा हुई, नाचने की मन में हुई, तब वह नाचना शुरू हो गई। अभ्यास सोलह, नीचे छपे वाक्यों से क्रियापद छांट कर लिखिए। तो पहला वाक्य हमारा रविंद्र विद्यालय जाता है, तो इसके अंतर्गत रविंद्र को विद्यालय जाना था तो इसके अंतर्गत जाना क्रिया है। रमेश पुस्तक पढ़ता है, यानी रमेश पुस्तक पढ़ता है तो इसके अंतर्गत पढ़ना क्रिया है। और हम यदि कह दें कि संज्ञा के अंतर्गत इन वाक्य में कौन सी संज्ञा है तो रमेश व्यक्तिवाचक संज्ञा है। नरेश रामायण पढ़ता है तो इसके अंतर्गत पढ़ना क्रिया है और नरेश व्यक्तिवाचक संज्ञा है, तो हम अभी क्रिया पढ़ रहे हैं तो इसके अंतर्गत पढ़ना क्रिया हो गई। उमेश श्लोक लिखता है तो इसके अंतर्गत लिखना, यानी उमेश श्लोक लिखता है यानी लिखना। बालक फल खाता है, इसके अंतर्गत खाना क्रिया हो गई। उचित क्रियापद लिखकर वाक्य को पूर्ण कीजिए। अब हमारे क्रियापद दे दिया लता गीत, तो इस वाक्य को हम पूर्ण करने के लिए लता गीत गाती है, लता गीत गाती है तो इसके अंतर्गत क्रियापद गाना हो गया। क्या हो गया? गाना। कवि कविता लिखता है तो कवि कविता लिखता है तो लिखना क्रिया हो गई। क्या हो गई? लिखना क्रिया हो गई। वक्ता भाषण बोलता है तो वक्ता भाषण बोलता है तो वक्ता भाषण बोलता है तो इसके अंतर्गत बोलना क्रिया है। क्या है? बोलना।
गुरुजी विद्यार्थियों को ये हमारे क्रियापद दे दिए तो वाक्य पूर्ण करने के लिए हमने गुरुजी विद्यार्थियों को अध्ययन करवाते हैं या गुरुजी विद्यार्थियों को खेलाते हैं तो खेलना क्रिया हो जाता और अध्ययन करवाते हैं तो करवाना क्रिया हो गया। या गुरुजी विद्यार्थियों को घूमने ले जाते हैं तो जाना क्रिया हो जाता। रीता प्रातःकाल घूमने तो ये हमें क्रियापद दिया तो रीता प्रातःकाल घूमने जाती है। कहाँ जाती है? घूमने। आगे हमें दिया है कि पंद्रह क्रियापद लिखिए। हमें कितना लिखना है? पंद्रह। तो क्रियापद के अंतर्गत कोई भी क्रिया हो, उसके पीछे हमने ना जोड़ दिया तो वो क्रिया बन गया। क्या बन गया? क्रिया। और पीछे क्या जोड़ना? ना। अब देखिए, देखना, खेलना, लिखना, पढ़ना, हंसना, बोलना, चलना, नाचना, रोना, पीना, जाना, खाना, लड़ना, झगड़ना, कूदना, ये हमारे क्रियापद हैं। और ऐसे हम कई क्रियापद लिख सकते हैं। जैसे मान लो, लड़ना, ये ना जुड़ गया। अब नाचना, कूदना, हंसना तो ये हमारे क्रियापद है। आज हम इतना ही करेंगे। जो गृह कार्य है वो पीडीएफ के माध्यम से भेज रहे हैं। धन्यवाद।